चलिए दोस्तों तो शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, हम आज बनाएंगे Skeleton Dance का वीडियो पोज ऐप से। पोज मैक्स ऐप ओपन करते हैं तो इस तरह मेनू शो होते हैं चार ऊपर की साइड, राइट साइड में आप देख सकते हैं सबसे ऊपर राइट साइड में सेटिंग होता है, नीचे ये कैमरा टाइप से बने हुए हैं बने। सबसे ऊपर effect, animation, pose and character, ये चार ऑप्शन बने हुए हैं। राइट साइड में सेटिंग बना हुआ है इसमें, और राइट साइड में लेफ्ट राइट अप डाउन बने हुए हैं। ये तीन गोले बने हुए हैं जिससे हम इसका कलर चेंज कर सकते हैं। और ये सबसे नीचे तीर टाइप से जो नीचे झुका हुआ बना है, अगर इसे हम टच करते हैं तो सारे मेन्यू हाइड हो जाते हैं, जिससे हम वीडियो बनाने में बहुत ही सरलता होती है और हम इसके एनिमेशन या पोज का वीडियो सरलता से बना सकते हैं। आप देखेंगे जैसे ही हम ये लेफ़्ट साइड के कैमरा को ऊपर नीचे करते हैं तो जो ये पिक है, cartoon है, वो बड़ा छोटा होता है। लेफ़्ट साइड की उसमें करते हैं तो घूमता है, और ये राइट साइड सबसे नीचे जो है उसे लेफ़्ट राइट करते हैं तो ये देखिए कैसा घूम रहा है। ये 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 इस तरह इन कैमरा टाइप से बने हुए बटनों का उपयोग करके हम character को मूव कर सकते हैं, ऊपर नीचे लेफ़्ट राइट बड़ा छोटा कर सकते हैं। और ये देखिए जैसे ही हम character को टच करते हैं, सबसे ऊपर जो बना हुआ है मेनू उसमें इतने सारे character हैं। आप जो इस भी character को चूज करना चाहें उसे कर सकते हैं। तो आज मैं स्केलेटन वाला character सेलेक्ट करता हूँ, आप भी देख सकते हैं, दिख रहा है इसमें। इसका आज हम वीडियो बनाएंगे। तो चलिए अब हम इसका देखते हैं एनिमेशन, इसमें क्या-क्या एनिमेशन है। वो मैंने टच किया एनिमेशन के मेन्यू को, तो अब देखेंगे इसमें ये देखिए कितने सारे एनिमेशन है। ये ये देखिए ये चलने की एक्टिंग कर रहा है और इतने सारे इसमें एनिमेशन है, पोज हैं कि ये देखिए ताली बजा रहा है। और आप देखते जाइए, ये जैसे एक पेड़ में चढ़ाना है या किसी दीवार में चढ़ाना है या कहीं भी जैसे स्केलेटन को चढ़ाना है डराने वाला वीडियो बनाने के लिए, तो इसके लिए ये वाला एनिमेशन पोज है। ये देखिए कैसा चढ़ रहा है, ये ये हम जूम करके दिखाता हूँ इसको मैं। ये देखिए ये ये जैसे अगर हमको नीचे उतारना है तो इसको जो राइट साइड का ये कैमरा टाइप से बटन बना हुआ है इसे घुमा के नीचे कर सकते हैं। तो नीचे वाला ये अब डांस करने लगा, देखिए अब ये डांस, ये डांस वाला वीडियो है, Skeleton Dance कर रहा है। आप देख सकते हैं इसमें इतने सारे मेन्यू हैं, जब आप इसे उपयोग करेंगे तो आपको भी बहुत मज़ा आएगा। पोज मैक्स ऐप के द्वारा आपको वीडियो बनाने में बहुत ही आनंद आएगा। ये देखिए कैसा डांस कर रहा है, ताली बजा बजा के, ये Skeleton Dance है।
ये देखिए इसका डांस। ये सेटिंग के द्वारा हम इसके बैकग्राउंड को ग्रीन करके अब हम इस Skeleton Dance का स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर लेंगे, जिसके द्वारा हम कोई भी वीडियो एडिटिंग प्लेयर से इसको एडिट करेंगे। और अब मैं इसका स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। वो सबसे राइट साइड में जो सबसे नीचे तीर टाइप से बना हुआ था, झुका हुआ, उसे टच करते हैं तो सारे मेनू हाइड हो जाते हैं। उसके बाद ये वीडियो बना रहा हूँ मैं इसका स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके। ये देखिए डांस को। अब हम इससे कोई भी वीडियो एडिट प्लेयर में उपयोग करके इसका बैकग्राउंड ग्रीन है उसे हटाकर कोई भी बैकग्राउंड उपयोग करेंगे और हम इस वीडियो को कहीं भी उपयोग कर सकते हैं। ये ऐप द्वारा दिया गया एक बहुत ही अच्छा फंक्शन है जो कि ग्रीन बैकग्राउंड करने में सहायक है। चलिए मैं आपको दिखा दूं कुछ और इसके एनिमेशन है। ये देखिए गंगम डांस कर रहा है ये स्केलेटन, ये कितना अच्छा डांस करता है। ऐसे हम इस पोज में इसका उपयोग करके अलग-अलग वीडियो बना सकते हैं, आप भी देख सकते हैं। वीडियो एडिटिंग से पहले चलिए कुछ और इसके character के एनिमेशन देख सकते हैं। ये देखिए स्केलेटन मरने के लिए एक्टिंग कर रहा था, अब ये दौड़ रहा है स्पीड में। और ये देखिए ये झुक कर दौड़ रहा है, ये स्पीड में, ये और स्पीड में दौड़ रहा है। यानी इसमें बहुत सारे फंक्शन, ये और ज़्यादा स्पीड दौड़ने लगा। इस तरह कई प्रकार के इसमें एनिमेशन है। ये देखिए ये ज़ोंबी का स्टाइल उपयोग कर रहा है। ये देखिए ये मैंने ये गोला बनाया। ऐसा आप भी कुछ भी इसमें वीडियो बना सकते हैं। चलिए अब एडिटिंग करेंगे। मैं वीडियो एडिटिंग के लिए काइन मास्टर ऐप का उपयोग कर रहा हूं। आपको जो पसंद हो, जो आपको सुविधाजनक लगे उस ऐप का उपयोग कर सकते हैं। फिर ये जैसे काइन मास्टर ओपन करते हैं, 16.9 रेशो उपयोग करके हम कोई भी बैकग्राउंड चूज करेंगे। उसके बाद जो हमने ग्रीन बैकग्राउंड वाला Skeleton Dance बनाया है उसे चूज करेंगे। तो मैं यहाँ से एक कोई सा भी, यानी जिसमें अच्छा सूटेबल हो, वो वाला बैकग्राउंड चूज करता हूँ। आप देख सकते हैं मैं ये इतने सारे बैकग्राउंड डाउनलोड करके रखा हूँ इसी से, काइन मास्टर से। तो जो भी हमें अच्छा लगेगा उस बैकग्राउंड को हम वीडियो के अनुसार उपयोग करेंगे। मैंने ये वाला बैकग्राउंड चूज किया है, सेलेक्ट किया है। अब इसे हम थोड़ा लंबा कर लेते हैं खींच कर। ये देखिए पीला कलर से बना हुआ है। इसमें जैसे ही हम इसको टच करते हैं और राइट साइड में ले जाते हैं तो ये खिंच जाता है और यह लंबा हो जाता है। इसके बाद कट करते हैं।
और इसके फर्स्ट में आते हैं जहाँ से भी हमें Skeleton Dance से कोई भी वीडियो जो ग्रीन बैकग्राउंड में है उपयोग करना है, वहाँ से लेयर के द्वारा सेलेक्ट करते हैं। लेयर से ये देखिए आपका जिस फोल्डर में हो उस फोल्डर को ओपन करके ये मैंने वीडियो सेलेक्ट किया। ये देखिए शो होने लगा है, येलो कलर से पीला कलर से चारों तरफ बना हुआ है। अब लेकिन ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग में काइनमास्टर में एक समस्या है कि ये शो नहीं होता। ये देखिए अब इसको शो करने के लिए हमें जो ये राइट साइड में ये मेनू बने हुए हैं, आप देखेंगे ये जो मैं खिसका रहा हूँ, ये सबसे नीचे लिखा है ट्रांसकोड। तो जैसे ही हम ये मैंने टिक किया ट्रांसकोड, जैसे ही हम इसे टच करते हैं तो ये वाला मेनू शो होता है। उसके बाद हम इसे ट्रांसकोड का बटन को क्लिक करते हैं तो ये ट्रांसकोडिंग होने लगता है। ट्रांसकोड होने के बाद आप देखेंगे, ये देखिए जो हमने स्क्रीन रिकॉर्डिंग किया था वो शो, शो होने लगा है। अब इसके बाद हम क्रोमा की के द्वारा एडजस्टमेंट कर लेते हैं। ये देखिए तो उतना अच्छा से एडजस्टमेंट तो हो नहीं रहा है, पीछे कुछ बैकग्राउंड टाइप से दिख रहा है। इसके लिए हम क्या करेंगे कि ये देखिए थोड़ा सा बैकग्राउंड टाइप से दिख रहा है पीछे साइड, तो उसे एडिट करने के लिए जो डिटेल कर्व है इसे टच करके ये इस तरह से हम इसको खींचकर ऐसे बनाएंगे तो अब देखिए पूरा पीछे का पूरा बैकग्राउंड हट गया है और पूरा क्लियर दिखने लगा है। इस तरह आप भी ये कर्व डिटेल को ऑप्शन को उपयोग करके अच्छी तरह से बैकग्राउंड हटा सकते हैं। और फिर हम इसे जूम करते हैं, यानी खींचकर कुछ बड़ा करते हैं जो कि वीडियो के लिए सूटेबल हो, उस तरह इसे बना लेते हैं। और आप देख सकते हैं मैंने ऐसे जूम किया है। इसे जूम करने के बाद हम सूटेबल एक प्लेस पर रख देते हैं जहां हमें इसे उपयोग करना है। उसके बाद हम वीडियो को देखते हैं कि इस वीडियो में बैकग्राउंड कहाँ तक है और इसे हम कहाँ तक उपयोग करेंगे। इसके लिए फिर से हम बैकग्राउंड को देखते हैं। देखिए मैंने इसे प्ले किया तो ये डांस करने लगा। इस तरह डांस तो करने लगा। अब जैसे ये देखिए बैकग्राउंड यहाँ पे ख़त्म हो गया है, इसलिए हम बैकग्राउंड को फिर से थोड़ा लंबा करेंगे और वीडियो देखिए नीचे लंबा है तो बैकग्राउंड को फिर से खींचकर लंबा करेंगे। और ये डांस कर रहा है पर एक जगह कर रहा है। अगर हम इसे खिसका खिसका कर डांस करवाना चाहें या हटा हटा कर डांस करवाना चाहें तो इसके लिए फ्रेम की जो ऑप्शन है उसका उपयोग करके हम इसे अपने स्थान से हटाकर डांस करवा सकते हैं। जैसे ही ऐसा डांस करेगा जैसे चलते जा रहा है और डांस करते जा रहा है, इस प्रकार का डांस यह दिखाई देगा। लेफ्ट साइड में एक गोला और प्लस का बना हुआ चिन्ह होता है जिसका उपयोग करते हैं तो इस तरह ये वीडियो में ये बिंदी बिंदी टाइप से बन जाता है। उसके जैसे जैसे हम वीडियो को खिसकाते हैं, बैकग्राउंड को खिसकाते हैं तो इस तरह यह वीडियो बन जाता है। आप भी देख सकते हैं। इस तरह हम की फ्रेम का उपयोग करके वीडियो में एक जादू टाइप से ला सकते हैं, यानी किसी को भी चला सकते हैं, किसी भी स्थान से चला सकते हैं और इसे कहीं भी किसी भी प्लेस में ले जा सकते हैं। आप देखेंगे जैसे अब हम वीडियो चालू करते हैं, मैंने एडिट कर लिया है की फ्रेम का उपयोग करके, ये देखिए अब ये, ये चलते हुए डांस कर रहा है, ये देखिए ये, ये डांस कर रहा है, ये देखिए ये, ये चलते हुए डांस कर रहा है। धन्यवाद दोस्त।
दोस्तों, उम्मीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आया है। इसी तरह और इससे अच्छी वीडियो देखने के लिए मेरे इस वीडियो को लाइक करें और इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दें।